हलो कैप्टेंस अफ आम बैंड आज के शो में आपका स्वागत है और भाई आज का न्यूस फिर से एक सैकिंग एट मोहमेड़न स्पोर्टिंग क्लब ये तो आप कुछ नॉर्म जैसा बन चुका है यूरोपियन फुटबॉल में चल्सी और इंडिया में मोहमेड़न स्पोर् हैंगे विटाउट सिंगल सिंगल वरी तो महरा जो दिन बाडू आज सुभह ही हमें पता चला है कि वह सैक हो चुके है फ्रम मोहमेड़न स्पोर्टिंग क्लब का एम था टू विन दा आई लीग और उसके लिए उन्होंने सीजन स्टार्ट किया था विद्यर वेरी मुच फ उन्हें भी for some weird reason mid season में सेक कर दिया गया है and at the last part of the season महरा जुद्दीन बाडू को लाया गया और उनका performance has been very very good जूट बोलने की कोई जगा नहीं है क्योंकि आप देखो महरा जुद्दीन बाडू ने आई लीग को टीम को आई लीग में मैनेज किया है तीन टूनमें में मैनेज किया है तो उनका रोल वस वरी वरी इंपोर्टन फर मोहमेडन स्पोर्टिंग अब अगर पूरे स्टोरी को आप एक बार काउंट करके देख ले मैं कुछ स्टैट्स आपको बोलना चाहूंगा मेहरा अजुद्दीन वाडू के अंडर में मेहरा अजुद्दीन वाडू का जो टोटल टेनियर एज मोहमेडन स्टी हेट कोच अगर आई लीग दूरंड कप इन सब टूनमेंट्स को मिला जूला के देख ले तो आट मैचों में उन्होंने 1.5 पॉइंट पर मैच नहीं चल रही थी बट इस सीजन के शुरू से दूरंड कप में उन्होंने तीन मैचे खेले यह वन दा फर्स मैच यह लॉस्ट फर्स मैच नो मॉंबई सीट एपसी और वो होना ही था तीन एक से हारे तो मॉंबई इस फार बिटर स्कॉर्ट उसके बाद इंडिया ने वीग बोलना चाहूंगा about the Calcutta Football Division तो कि Calcutta Football League भी चल रहा है इन कोलकता जहां पे मैं बहुत सारे watch-alongs भी कर रहा हूँ वहाँ पे भी अगर आप देखो standing तो आचुका है वहाँ पे अगर आप देखो मॉंबधन स्पोर्टिंग इस पर्फॉर्मिंग ब्रिलियंटली आउट देर वहाँ पे भी महराजुदिन वाडू ही हिटकोच है जहां पे आठ मैचों में आज का मैच अगर आप निकाल भी देते है आज का मैच तो साथ मैच को देख के फाइनली लग रहा था कि वह बहुत सेटल नहीं एक नया नाम नहीं या इंडिया फुटबाल मार्केट में क्योंकि आप अगर महराजुदिन वाडू को देखो महरा ज़ुदिन वाडू इंडिया में बहुत सारे क्लप्स को मैनेज कर चुके है उनका पहला जो तो वहां पर उन्होंने कुछ दिन मैनेज किया उसके बाद हाइदराबाद के एसिस्टेन मैनेजर थे उसके बाद उन्हें पहला मैनेजर करियल स्टेप लिया जब उन्हें सुदेवा दिल्ली गए और 17 मैचेस में उन्होंने एक पॉइंट पर मैच के रेटिंग से 17 पॉइंट स्टीम को दिया and yes we all know सुदेवा दिल्ली wasn't a very ambitious team और हम लग जोग जानते थे they will survive relegation they are fighting to save relegation and महरा जुद्दिन had done a pretty good job उसके बाद रियल कश्मीर गाए वही रियल कश्मीर जो थोड़ी सी टूट चुकी थी because डेविड रॉबरसन चले जाने के बाद टीम में coach problems आये थे and वहाँ पे रियल कश्मीर को stability दिया था महरा जुद्दिन वादू ने और महरा जुद्दिन वादू 4-3 थी attacking formation के साथ जब अपना career just leap forward कर रहे थे मुहमेड़न स्पोर्टिंग इनके लिए उन्होंने फुटबाल भी खेला है सो उन्होंने उनको appoint करने की कोशिश गी देखो जम्मु एन कश्मीर पुलीस आई टिया लिमिटेर मोहन बागान इस बेंगल मुहमेड़न पुने सिटी भाराट एफसी चेन नाइन स्पोर्टिंग क्लूब देगो आं मुंबाई ऐसा कोई क्लब नहीं है इंडियन फुटबल में जहां पे महराज ने नहीं खेला और महराजृ दिन के पहले जो कोच थे हूं चैनी शॉब्र भी फिर से लौटने वाल है जिनके अंडर मुहमेड़न ने स्केंड फिरिश किया था अगेंस गोकुलम केरेला यहां पर विंजन जोने सी गोकुलम केरेला जीता आई लीग बट अगर मैं इस ट्रांसफर को थोड़ा सा देख लूँ यह मोहमडन मैनेजमेंट कितना इंपेशन्ट है और यह मुझे बोलते बहुत दुख हो रही है मोहमडन मैनेजमेंट या मोहमडन स्पोर्टींग क्लब इस अब वर्स्ट रन मैनेजमेंट अभंग दे कोलकाता बिक्ट्री और यह चीज दिमाग मरते है को कोलकाता बिक्ट्री इस नोन फर देर बैड मैनेजमेंट हर एक टीम, सो वहां पे उससे भी बततर होना जो लोग कोलकता में रहते हैं वो जानते हैं इस बेंगल मोहन बागान के जितने मोहन बागान के जितने हैं अपना काम और ज्यादा टाफ कर दिया है अब जो नए मैनेजर आएंगे उनके उपर ये प्रेशर हर वक्त रहेगा ते नो वन बैट थिंग और ही गेट सैक्ट तो ऐसे दिमाग में आप मैनेज नहीं कर सकते हैं इस नो फूटबाल मैनेजर क्योंक कोच का लाइब बहुत बहुत ज्यादा डिफरेंट होता है फ्रम अधर परसें देखो आप अगर देखो एक कोच के लाइफ में आपको पैसा अप अर्न कर रहे हो बट यू निवर नो विन यू बिल गेट सैक्ट और यूर लाइफ पोटली गेस इंजियो परदी तो एक से इस परफॉर्मेंस वह नोगोंगान जानता है गेम चाहिए और इस्ट मेंगल वादू का सैकिंग प्रॉप्स पिछले कुछ सालम उन्हें जब एक कोच को लाइए है ते यह गेनूएनली गिवन देखोच सीजन साइम अच्छा खेले बुड़ा खेले कोंस्टनाइन वस नो परफॉर्मिंग विल बटी गॉड़ा जुड़ा जुड़ीन वादू का सैकिंग प्रॉब्स दर मोहमेड़न एसी इस दा मोस रेकलेस फुटबॉल क्लब्स जो एक बार भी नहीं सोच रहे कि हाव दे विल प्रसीड आफ्टर दिस वाट बील बील नेक्स टेप और आई लि भी जुड़ा जुड़ा मोहमेड़न का एक ऑड़ पुर कोड़ नहीं होगा मोहमेड़न कांट फाइट मोहमेड़न के पास एक कोड़ स्कौड होना चाहिए एक स्कौड जो मोहमेड़न स्पोटिंग को बार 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 रहल बार help करे to play better and play in a more convincing way क्योंकि गोकुलम केर का स्क्वार्डी मेंटेन कर रहा है देया बहुत तू और थी गुट पर एडू बेदिया जैसे प्लेयस को ला रहा है इंटर काशी आप लोग जानते हो एटलेटिक ओडे मडरिट के साथ उनका स्पॉंसर है तो इंटर काशी इस अल्सो देया देन अपार्ट फों इंटर काश इस अपार्ट फों इस अपार्ट फों आप तो ले लेते हैं कैप्टेंस के हर एक सवाल सो सक्सेस्फुली लैंडेड बिल्कूल भाई कॉंग्राचुलेशन स्टु इस रो यह सब की खुशी की बात है भाई आप चिस भी पोलिटिकल ऐलाइंस के हो आप अगर किसी आप अगर इंडिया में किसी स्टेट के हो यह विक्ति आप हम सब लोगों का है साइन्टिस्ट का है साइन्टिस्ट लोगों ने जी जान भर के महनत की चंदरयान टू के बाद उसके एकदम लास्ट फोटो फिनिश में एक थोड़ी सी गलती आ गई थी बद इस बार उन्हो अब किस कौम के हो किस मुल्क के हो आप किस स्टेट के हो अपकिस जाती के हो किस धन के हो जस्ट देश इंट वर प्लेयाथ एक दम एक दम महरा जुदिन सब के वैर भाई जो इम्मैनुन इलियसाद को छोड़ दिया उसका एमिल भी लीए इनके जगा कोई प्लेयर आईगा क के लिए साइन कर चुका है जो और Emanuel के बारे में मैं कुछ बोल नहीं पाऊंगा क्योंकि टाइम लगेगा बर राइट नौ मेरे पास जितना नूस है मुझे नौस है नौसी शायद एक या दो प्लेयर्स के लिए मार्केट में जाए बट एगें डेट इसमें कोई डाउट तो है नहीं तो राजबुशी एपसलुटली इंडिया राउड इंडियन तो भाई कल नौसी और आएफसी का मैच का वाच अलों करोगे क्या देखो मैं तो कल तो नौट-East का और जो आर्मी का मैच होने वाला है वो मैच का वाच अलों तो मुझे करना है क्योंकि देखो वो तो करूँगा धूरन कप का है अगर मैं घर आने में तो इसी दिलेट हो जाए स्कोर अपडेट रहेगा आई विल लेटर जोइन दा वाच अलों आज रात को सिंग नौट-East का मैच नहीं पूरे दूरन कप का जो क्वाटर फाइनल होगा उसका प्रिव्यू आज ही होगा आज रात के वीडियो के उपर सब लोग नजर रखना येस भी विल आजो टॉक अबाउट इस मैच अप तुमोरो वो तो फोकस में रहेगा ही बट देर इस लॉट तो टॉक आज गेस्ट भी आएंगे अगर उनको ऐसा कोच ले लेता है मुझे बहुत ज़्यादा शक नहीं होगा बिकॉस इस दाट गुड़ अफ़ प्लेयर दाट गुड़ अ मैन मैनेजर उनका कोचिंग करियर भी डेवलापोरा इस उन्ली 39 यर्स ओल तो इसमें भी कोई प्रॉब्लम्स तो है नहीं सब्सक्राइब कर लेना देखो भाई वो लोग भी वही बोलेंगे मनलो मार्केश इस देर लॉट अज रात के वीडियो में सब आएगा डोंट वरी आज के लिए इतना ही जो भी लोग कमेंट कर रहे हो अब भाई रात को सब आंसर मिल जाएंगे वहाँ पर कमेंट कर लेना the guests will be there and we will talk a lot about the do run cup quarter final जो कल से शुरू होने वाले है कल पर सो उसके बाद और एक दिन और उसके बाद Thursday, Friday, Saturday, Sunday a lot to talk about so guys आज के लिए इतना ही फिर मिलूंगा आज रात के वीडियो को so don't miss it जो लोग के सवालों के मैं आंसर यहीं पर नहीं दे पा रहा हूँ so just wait for it आज रात को आपको हर एक का आंसर मिल जाएगा so until then it's goodbye from our band फिर मिलेंगे आज रात को with the new